Hello friends, welcome back to my YouTube channel education study. Friends, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं हिमाचल सामान्य ज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। फ्रेंड्स, हर एक एग्जाम में ट्वेंटी के लगभग क्वेश्चन जो है वो हिमाचल जीके के पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हम डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो के अंत तक बने रहें क्योंकि आने वाले कॉम्पिटेटिव एग्जाम में इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ हेल्प जरूर मिलेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, फर्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश कब बनाया गया? फ्रेंड्स, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर बार रिपीट होता है कई बार। तो देखिए इसमें ऑप्शन दिए गए हैं 1948, 1952, 1956 या 1966। तो इसमें सी वाला हमारा राइट आंसर होगा 1956। हिमाचल प्रदेश जो केंद्र शासित प्रदेश बना था फर्स्ट नवंबर 1956 को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, निम्न में से किस वर्ष हिमाचल प्रदेश को भाग सी राज्य घोषित किया गया? देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं 1947, 1951, 1950 और 1952। तो हिमाचल प्रदेश सी राज्य का भाग बना था, ये बना था 1951 में। बी इसमें राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हिमाचल प्रदेश में पहला पंचायती राज अधिनियम कब पारित किया गया था? फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो हिमाचल प्रदेश में पहला जो पंचायती राज अधिनियम पारित किया गया था ये किया गया था 1968 में। सी वाला इसमें फ्रेंड्स राइट आंसर होगा। अगला देखिए, 1952 में हिमाचल प्रदेश विधानसभा के प्रथम सचिव कौन थे? फ्रेंड्स देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसमें से एन सी नंदी जो थे हिमाचल प्रदेश विधानसभा के प्रथम सचिव थे। इसमें सी वाला जो है ये राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, पुनर्गठन से पूर्व पंजाब का उच्च न्यायालय किस भवन में रहा है? तो पुनर्गठन के पूर्व पंजाब का जो उच्च न्यायालय था वो रहा है पीटर हॉफ भवन में। देखिए ए वाला इसमें राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, प्रशासनिक सुविधा के लिए हिमाचल प्रदेश को शिमला एवं कांगड़ा मंडल नामक दो भागों में कब बांटा गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, प्रश्न शिमला एवं कांगड़ा मंडल कब बने थे यानी कि, तो इसका राइट आंसर होगा 1979। डी वाला देखिए राइट आंसर है इसमें। नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स, 1967 टू 1971 यानी कि उन्नीस सौ सतासठ से 1971 के बीच हिमाचल प्रदेश किस राज्य के उच्च न्यायालय के अधीनस्थ था? तो ये जो पीरियड है इसमें हिमाचल प्रदेश जो था वो दिल्ली उच्च न्यायालय के अधीनस्थ था। इसमें ए वाला जो है राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, प्रदेश में मुख्य आयुक्त के स्थान पर उपराज्यपाल की नियुक्ति कब हुई थी? फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो ये हुई थी एक मार्च उन्नीस सौ बावन को। इसमें देखिए बी वाला हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विधानसभा ने प्रस्ताव पास कर हिमाचल प्रदेश को एक पृथक राज्य बनाने की मांग कब की थी? ये की थी 1968 में। इसमें बी वाला जो है राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, श्रीमती इंदिरा गांधी ने लोकसभा में हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्यत्व प्रदान करने की घोषणा कब की थी? तो ये की थी इकतीस जुलाई 1970 को। इसमें बी वाला जो है ये राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, प्रदेश विधानसभा का प्रथम अध्यक्ष किसे बनाया गया था? विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष बने थे जयवंत राम। इसमें बी वाला जो है राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संसद द्वारा हिमाचल राज्य कानून कब पास किया गया था? तो फ्रेंड्स संसद द्वारा जो हिमाचल राज्य कानून पास किया गया था ये किया गया था 18 दिसंबर 1970 को। डी वाला जो है ये राइट आंसर बनेगा।
अगला देखिए, हिमाचल प्रदेश की पहाड़ी रियासतों में से सर्वप्रथम किसमें लोकतांत्रिक व्यवस्था की शुरुआत की गई थी? तो ये की गई थी बागत रियासत में। इसमें डी वाला जो है ये राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पूर्वी पंजाब सरकार का मुख्यालय शिमला में कब तक था? फ्रेंड्स, पूर्वी पंजाब सरकार का मुख्यालय शिमला में था उन्नीस सौ छियासठ तक। देखिए सी वाला जो है ये राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए फिफ्टीन क्वेश्चन, 1942 टू 43 ईस्वी तक शिमला किस देश की विस्थापित राजधानी रहा था? तो फ्रेंड्स शिमला जो इस समय में राजधानी रहा था ये रहा था बर्मा की। इसमें सी वाला जो है राइट आंसर होगा। अगला देखिए, प्रदेश में मंडी के साथ किस अन्य रियासत को मिलाकर मंडी जिला बनाया गया था? तो वो रियासत थी सुकेत। इसमें देखिए सी वाला राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, शिमला हिल स्टेट्स की 26 छोटी बड़ी रियासतों को मिलाकर 1948 में कौन सा जिला बनाया गया था? तो उसमें जिला बनाया था महासू। इसमें डी वाला ही राइट आंसर होगा। अगला देखिए, 15 अप्रैल 1948 को हिमाचल प्रदेश के अस्तित्व में आने पर प्रदेश का प्रथम चीफ कमिश्नर किसे बनाया गया था? तो फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश के जो प्रथम चीफ कमिश्नर बने थे वो थे श्री एन सी मेहता। इसमें ए वाला जो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, भारत में स्वतंत्र होने तक संपूर्ण हिमाचल प्रदेश कितनी छोटी बड़ी रियासतों व राजकीय क्षेत्रों में विभक्त था? तो वो थी इकतीस रियासतों में। ए वाला इसमें राइट आंसर रहेगा। अगला देखिए, स्पीति घाटी का अंतिम गांव कौन सा है? फ्रेंड्स स्पीति घाटी का अंतिम गांव है लोसार। इसमें देखिए बी वाला हमारा राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, डलहौजी हिमाचल प्रदेश में विलय से पूर्व किसका भाग था? फ्रेंड्स डलहौजी जो था हिमाचल प्रदेश में विलय से पहले ये भाग था गुरदासपुर का। इसमें बी वाला ये सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, बिलासपुर रियासत का हिमाचल प्रदेश के साथ विलय कब हुआ था? फ्रेंड्स बिलासपुर रियासत का हिमाचल प्रदेश के साथ विलय हुआ था एक जुलाई उन्नीस सौ चौवन को, यानी कि सी वाला देखिए इसमें राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए, सोलह दशमलव नौ पाँच मेगावाट विद्युत उत्पादन क्षमता वाली आंध्रा जल विद्युत परियोजना किस जिले में स्थित है? तो आंध्रा जल विद्युत परियोजना जो है ये शिमला जिले में स्थित है। इसमें ए वाला जो है ये राइट आंसर होगा। अगला देखिए, जोगिंदर नगर स्थित शानन विद्युत परियोजना का संचालन निम्न में से कौन करता है? तो ये करता है पंजाब राज्य बिजली बोर्ड। इसमें बी वाला जो है ये राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शानन विद्युत परियोजना को पूरा करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो ये श्रेय दिया जाता है कर्नल बैटी को। इसमें देखिए डी वाला हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नोगली परियोजना किस जिले में है? फ्रेंड्स नोगली परियोजना जो है ये सिरमौर जिले में स्थित है। इसमें डी वाला जो है ये राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रदेश में जल विस्तार की दृष्टि से सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो प्रदेश में जल विस्तार से जल जल घनत्व से सबसे बड़ी नदी जो है वो है चिनाब नदी। इसमें डी वाला हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, शिमला नगर निगम की स्थापना किस वर्ष हुई थी? फ्रेंड्स शिमला नगर निगम की स्थापना हुई थी 1852 में। इसमें ए वाला जो है ये राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिमाचल प्रदेश से प्रथम राज्यसभा सदस्य निम्न में से कौन बने थे? तो वो बने थे चिरंजी लाल वर्मा। इसमें देखिए फ्रेंड्स बी वाला जो है ये सही आंसर है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन, 1966 में हिमाचल प्रदेश में विलय से पूर्व नालागढ़ किस जिले का भाग था? फ्रेंड्स 1966 में जब हिमाचल प्रदेश में विलय से पहले नालागढ़ जो था ये था अंबाला का भाग। इसमें देखिए डी वाला राइट आंसर होगा। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, गिरीवाटा परियोजना किस जिले में स्थित है? फ्रेंड गिरीवाटा परियोजना जो है ये सिरमौर जिले में स्थित है। इसमें डी वाला ये राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, हिमाचल प्रदेश की किस जनजाति को खोसिया नाम से जाना जाता है? तो हिमाचल प्रदेश की जो किन्नर जनजाति है उसे खोसी नाम से जाना जाता है। इसमें डी वाला ये राइट आंसर होगा। अगला देखिए, हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर तिब्बती लोगों को भोट कहा जाता है? तो ये कहा जाता है चंबा के पांगी स्थान में। इसमें ए वाला राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, हिमाचल प्रदेश के गुजरों को किसका वंशज माना जाता है? तो हिमाचल प्रदेश के जो गुजर हैं उनको हूणों का वंशज माना जाता है। सी हूण इसमें राइट आंसर होगा। अगला देखिए, लवाणा किस क्षेत्र की एक व्यावसायिक उपजाति है? फ्रेंड्स लवाणा जो है कांगड़ा की एक व्यावसायिक उपजाति है। इसमें डी वाला हमारा राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स इसी के साथ अभी हमने 35 जो एचपी से related question important question discuss कर लिए। आई होप कि आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और इस प्रकार की सभी वीडियोस के लिए जुड़े रहें मेरे यूट्यूब चैनल के साथ। जल्दी ही मिलेंगे इस प्रकार की और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।